गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। बीटीसी आज आपका सत्ताईस हज़ार सात सौ चालीस डॉलर पर अभी ट्रेड कर रहा है, जो कहीं ना कहीं जो कल आपका अट्ठाईस हज़ार को क्रॉस कर गया था, अट्ठाईस हज़ार चार सौ, अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ तक गया था, वहाँ से अब एक तरह से देखा जाए तो नीचे आया है। तो देखिए ये तो सब चलता है मार्केट के, वो कहते हैं एक तरह से अपने नियम हैं कि मार्केट ऊपर जाएगा तो नीचे भी आएगा। लेकिन यहाँ थोड़ा सा ना ये जो गेम खेला जाता है, बस यहीं पे थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है कि भाई मार्केट अभी और कितना ऊपर जाएगा या और हिसाब से कितना नीचे जाएगा। थोड़ा सा यहाँ जो अपने अल्ट कॉइन्स हैं वो कहीं ना कहीं कन्फ्यूज हो जाते हैं। देखिए ये सारे गेम खेले जाते हैं बीटीसी में, लेकिन बीटीसी का इम्पैक्ट कहीं ना कहीं जो है अपने मार्केट पर पूरा पड़ता है। और यहाँ अल्ट कॉइन में जब ज़्यादा असर पड़ता है तो मीम कॉइन्स तो बिल्कुल धराशायी हो जाते हैं। तो वही है, ठीक है, अभी थोड़ा सा ये नीचे आया है, लेकिन अभी भी थोड़ा सा मार्केट यहाँ से साइड वे ही है। कोई भी मूवमेंट अभी ऐसा पॉजिटिव नहीं रात में हुआ जो कि ये लगे कि हाँ मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है या ज़्यादा नीचे जा सकता है। लेकिन अभी अल्ट कॉइन्स हैं उनमें भी फिर गिरावट उसी हिसाब से आती है और मीम कॉइन्स तो आप देख ही रहे हैं बहुत ज़्यादा डाउन में आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं, कल हमने वन inch की बात की थी, क्या वन inch में किसी तरह का कोई इम्पैक्ट पड़ा है क्या? क्योंकि अच्छा खासा इसमें एक अनलॉक होने वाला है। तो देखिए वन inch में अभी भी प्राइस आपका डाउन ही है और कहीं ना कहीं ये जो ढाई सौ मिलियन टोकन्स का जो अनलॉक होना है आपका एक जून को, उसका इम्पैक्ट आपको जो है नज़र आ रहा है। तो ये देखिए वन inch में सिर्फ ये है, आप थोड़ा सा अगर आपकी होल्डिंग कहीं प्रॉफिट वाली है तो थोड़ा बहुत आप प्रॉफिट ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए प्राइस तो डाउन होगा। अगर आपकी होल्डिंग पहले से ज़्यादा हाई प्राइस पर खरीदी हुई है तो देखिए फिर तो कोई फ़ायदा ही नहीं है, फिर तो आप अपना होल्ड कीजिए, जब प्राइस बढ़ेगा उस टाइम फिर आप इसमें सोच सकते हैं। लेकिन ये सिर्फ उनके लिए था जो केवल अगर जिन्होंने डिप में बाय किया है तो वो थोड़ा बहुत इसके बारे में सोच सकते हैं अगर उनका प्रॉफिट कहीं है तो। लेकिन फिर देखिए बेबी डॉज, इसमें भी कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि देखिए हंड्रेड क्वालिटी की बर्निंग होनी है और प्राइस आपका रेड में चल रहा है, तो कहीं ना कहीं देखिए वो जो हाइप है लगता है वो भी फिनिश है, क्योंकि यहाँ कम से कम अब ज़्यादातर वो कहते हैं दिन नहीं बच रहे हैं, तीस तारीख हो चुकी है और आपको इम्पैक्ट के नाम पर माइनस में दिखाई दे रहा है, यानी कि लगभग तीन परसेंट के आसपास अप्रॉक्स आपका ये डाउन है। तो क्या कहेंगे इसको, क्या हाइप सौ क्वार्टरली कोई बन रही है नहीं बन रही है? उस हिसाब से तो बिल्कुल भी ये नहीं लग रहा कि बेबी डॉज में किसी भी तरह की कोई हाइप यहाँ बनती दिख रही है, जबकि यहाँ एक बहुत अच्छा मौका था, एक हाइप बननी चाहिए थी। कहीं ना कहीं डेवलपर्स का ये जो दाव है मुझे लगता है उल्टा पड़ गया। डेवलपर्स ने शायद ये सोचा था कि हंड्रेड क्वार्टरली का हम बर्न करेंगे और ये एक तरह से न्यूज स्प्रेड करेंगे तो एक अच्छा खासा स्पाइक आएगा, लेकिन बेबी डॉज में ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। और ये जो एक तारीख है, यानी एक तरह से एक जून बर्थडे भी होता है, हंड्रेड क्वाड्रिलियन बर्न भी होना है, और इनका जो स्वैप के जरिए जो बर्न होगा वो भी कुछ ना कुछ होगा। तो कुल मिला के किसी का भी कोई भी इम्पैक्ट आपको नज़र नहीं आ रहा है। तो यहाँ तो यही कहूँगा भाई देखिए जिनके पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है तो होल्ड करके रखिए, बाकी अगर कोई स्पाइक आपको लगता है कल तक या परसों तक, भाई एक तारीख तक, तो आप प्रॉफिट ज़रूर बुक कीजिएगा, क्योंकि यहाँ बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट की उम्मीद तो मैं हमेशा से बोल रहा हूँ कि नहीं है, क्योंकि ये जो बर्निंग है वो कहीं ना कहीं इन्होंने गलत जगह से कर रहे हैं। अगर इन्हें बीएससी से करनी थी तो बीएससी से करनी थी, तो आपको इम्पैक्ट एक अच्छा नज़र आता। यहाँ देखिए आज जो अब आजकल जो सबसे अच्छा एक अगर cryptocurrency के फेवर की चीज़ चल रही है वो हांगकांग से चल रही है। और हांगकांग में देखिए एक तरह से रिटेल crypto ट्रेडिंग एक तरह से स्टार्ट है, और दूसरा जितने भी और आपके एक्सचेंज हैं वो लाइन लगा के एक तरह से खड़े हुए हैं लाइसेंस के लिए। तो होबी ग्लोबल को सबसे पहले मिला और उसके बाद आपका और भी कई सारे एक्सचेंज हैं जो इस लाइन में खड़े हैं और उनको बहुत जल्दी जो है एक तरह से लाइसेंस सबको मिल ही जाएगा। तो कहीं ना कहीं एक तरह से देखा जाए तो crypto में फ़िलहाल चाइना भी कहीं ना कहीं बैकग्राउंड से पीछे आ रहा है। हांगकांग तो आप देख ही रहे एक तरह से हब बनने वाला है। और फिलहाल एक जो अपना ट्रेंड आजकल चला हुआ है चाइना कॉइन, तो देखिए चाइना का कॉइन तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन क्या है कि चाइना का जिसके साथ नाम जुड़ा हुआ है वो उन कॉइन्स में थोड़ा बहुत आपको एक इम्पैक्ट कोई थोड़ा बहुत नज़र आ सकता है, क्योंकि अभी चाइना ने वेव थ्री के लिए काफ़ी कुछ अब अनाउंसमेंट किया है, वाइट पेपर स्पेशली लॉन्च किया है, तो इसलिए आप उन पर थोड़ा सा नज़र रख सकते हैं। बाकी और देखिए मार्केट में बहुत बड़ा अपडेट ऐसा कुछ भी नहीं है, एक साइडवे मूवमेंट है, तो आप बस ये है थोड़ा सा वेट एंड वॉच, और बाकी देखते हैं मार्केट में क्या अपडेट आता है, आपको जरूर देंगे। चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।